आप सभी को मेरा इस चैनल में तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बच्चों, आपके एग्ज़ाम में जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आने वाली है हिंदी का, तो आप ध्यान से देखिएगा, इसे ज़रूर ही आएगा और आप इसे लिख भी सकते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, कवित्री ने असीम परमात्मा का मंदिर किसे माना है? कवित्री ने जीवन को लघुत्तम मानते हैं, उस छोटे से जीवन को सुंदर मंदिर कहा है जिसकी कोई सीमा नहीं है, वह असीम है। शरीर को ही असीम परमात्मा का मंदिर माना है। दूसरा क्वेश्चन, शरीर रूपी मंदिर में परमात्मा का अर्चन कैसे होगा? हमारे शरीर रूपी मंदिर में परमात्मा का वास स्थान होता है। हमारी श्वासें हमेशा परमात्मा को अभिनंदन करती है। नयन के आंसू तेजी से परमात्मा के पाँव का धूल को धोने आती है। हर क्षण हृदय का स्पंदन धूप बनकर उड़ते रहते हैं। ओठ भगवान के नाम जपते हैं, ताल के साथ पलकें नर्तन करती है। दूसरा क्वेश्चन है, कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत अभी नहीं होगा? कवि कहते हैं, मेरा अभी अंत नहीं होगा, क्योंकि हृदय रूपी वन में अभी अभी ही वसंत आया है। मेरे मन की आशाएं, आकांक्षाएं, उमंगें अभी ही तो जाग रही है। कवि में दृढ़ आस्था और विश्वास है कि उनका अंत अभी नहीं होगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन, कवि ने ध्वनि कविता में क्या संकल्प व्यक्त किया है? कवि ने ध्वनि कविता में जीवन की उद्दाम आशा, आस्था और विश्वास को व्यक्त किया है। कवि अपनी निसफलताओं से जरा सा भी निराश नहीं है। इस कविता में तंद्रालस त्याग कर उठने की जबरदस्त प्रेरणा है और कभी कवि अपने आप से हार मानना नहीं चाहते हैं। दूसरा प्रश्न है, बहुत दिनों के बाद गांव पहुंचने पर कवि को कैसा लगा? कवि नागार्जुन बहुत दिनों के बाद अपने गांव लौटे। गांव का परिवेश उनको बड़ा मोहक लगा। पकी सुनहली फसल देखकर उनका जी भर गया। धान कूटने वाली स्त्रियों का गान सुनकर मन खुश हो गया।
एक साथ सभी प्रकार के सुख कैसे मिले? इसका आंसर है, कवि को एक साथ बहुत दिनों के बाद शरीर के सारे सुख मिल गए। एक साथ आँख, कान, जीभ, चर्म और नाक, इन पांच इंद्रियों के पांच विषय रूप, शब्द, रस, स्पर्श और गंध एक साथ मिले। कवि ने बहुत दिनों तक गांव के फल नहीं चखे थे, आज मन भर खाया जितना चाहा। आप सभी को परीक्षा के लिए ऑल द बेस्ट बच्चों। मुझे आशा है कि आपका एग्ज़ाम अच्छा से जाएगा और आप अच्छे से अच्छे मार्क ला सकते हैं। तो अभी भी समय है, जाइए पढ़िए। चलिए अब अगले वीडियो में मिलते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत ही धन्यवाद। और एक बार आप सभी को परीक्षा के लिए ऑल द बेस्ट.